Hello everyone, मेरा नाम है Dr.K.S.Chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में फिर से एक नए वीडियो पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि गँगरीन को आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से किस तरह से ठीक कर सकते हैं या फिर आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट गँगरीन के लिए क्या होती है इसके बारे में। तो सबसे पहली बात हमें ध्यान में रखनी है कि हर प्रकार के गँगरीन को हम आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से ठीक नहीं कर सकते, ये सबसे पहली बात। अगर उस व्यक्ति में ड्राई गँगरीन या वेट गँगरीन है, वो भी उस पेशेंट में अगर कोई दूसरी कोमॉर्बिडिटीज़ नहीं है और अगर वो पेशेंट यंग है, हेल्दी है, अडल्ट है, उसमें सिर्फ गँगरीन है, बाकी कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है और जो गँगरीन है वो भी सिर्फ सुपरफिशियल है, सुपरफिशियल है, इसी के साथ साथ उस गँगरीन की सिर्फ अभी शुरुआत ही हुई है, मतलब कि एक्यूट है, अभी क्रॉनिक नहीं हुआ है, तो फिर उस केस में ही हम उस पेशेंट में आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट दे सकते हैं। अगर हम इसकी दूसरी साइड देखें तो जिस पेशेंट में गैस गँगरीन है या फिर इंटरनल गँगरीन है, तो फिर उस पेशेंट में हम आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से उस पेशेंट को क्योर नहीं कर सकते। अगर किसी पेशेंट में गैस गँगरीन है या फिर इंटरनल गँगरीन है और वो गैस गँगरीन या फिर इंटरनल, इंटरनल गँगरीन काफ़ी एडवांस हो चुका है, काफ़ी, अ, डीप जा चुका है उस पेशेंट के बॉडी में, उस गँगरीन की वजह से उस पेशेंट में सेप्सिस हो चुका है, इसके साथ साथ उस पेशेंट में बाकी भी कुछ कोमॉर्बिडिटीज़ है, बाकी भी कुछ मेडिकल कंडीशंस है, कॉम्प्लिकेशंस है, तो फिर उस पेशेंट में हम, अ, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट इस्तेमाल नहीं कर सकते। आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट सिर्फ उसी पेशेंट में इस्तेमाल कर सकते हैं जिस पेशेंट में गँगरीन की अभी सिर्फ शुरुआत हो चुकी है या फिर उस पेशेंट में ड्राई या वेट गँगरीन है और उस पेशेंट में बाकी कोई कॉम्प्लिकेशंस या फिर कोमॉर्बिडिटीज़ नहीं है। अगर हमें गँगरीन से जल्दी ठीक होना है तो फिर हमें आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के साथ साथ एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी लेनी पड़ेगी। अगर हम दोनों ट्रीटमेंट साइड बाय साइड लेते हैं उन स्पेशलिटी के डॉक्टर्स के गाइडेंस के अनुसार, तो फिर गँगरीन काफ़ी जल्दी ठीक हो सकता है। तो अब हम बात करेंगे कि जो आयुर्वेदिक प्रोटोकॉल है गँगरीन को ट्रीट करने के लिए वो क्या है। तो सबसे पहली बात तो गँगरीन को ट्रीट करने के लिए जिस पेशेंट में ड्राई गँगरीन है या फिर वेट गँगरीन है और उस पेशेंट में सिर्फ गँगरीन की अभी शुरुआत ही हो चुकी है, इसके साथ साथ उस पेशेंट में कोई कॉम्प्लिकेशन और कोमॉर्बिडिटीज़ नहीं है, उस पेशेंट को हम ओपीडी बेसिस पे आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट गँगरीन को ट्रीट करने के लिए दे सकते हैं। तो जब हम गँगरीन को ट्रीट करने के लिए आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट देते हैं तो उसके अंदर उस पेशेंट को कुछ आयुर्वेदिक टैबलेट्स देने होते हैं, इसके साथ साथ कुछ एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए लेप देने होते हैं, जिनको कि हम लेप ऐसे बोलते हैं, जो उस पेशेंट के जख्म के ऊपर एक्सटर्नली अप्लाई करने होते हैं। अगर हम ओरल मेडिकेशंस की बात करें तो Ayurveda में हम उस पेशेंट को कैशोर गुगुलू नाम की एक आयुर्वेदिक वटी होती है या फिर टैबलेट आप बोल सकते हो, तो एक ग्राम की कैशोर गुगुलू नाम की वटी या फिर टैबलेट उस पेशेंट को सुबह शाम दिन में दो बार देनी है, लगातार दो महीने।
इसी के साथ साथ संजीवनी वटी 250 मिलीग्राम दिन में तीन बार देनी है, वो भी खाना खाने के बाद, वो भी लगातार दो महीने। इसके बाद उस पेशेंट में गाय के दूध से बना हुआ जो घी होता है उस घी को हल्का गर्म करके दशांग लेप के साथ साथ उस पेशेंट के उस गैंग्रीन के जख्म के ऊपर लगाया जाता है, जिसको कि हम लेप या लेप या फिर एक्सटर्नल एप्लीकेशन ऐसे भी बोलते हैं। तो इस तरह से उस पेशेंट में वो इस तरह का लेप दिन में एक या दो बार लगाया जाता है और ये लेप भी उस पेशेंट में लगातार हर दिन दो महीने तक दिया जा सकता है, लगाया जा सकता है। तो ये कुछ आयुर्वेदिक बेसिक प्रोटोकॉल है जो कि हम ड्राई गैंग्रीन या फिर वेट गैंग्रीन के पेशेंट में इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी जैसे मैंने शुरू में बोला कि हर तरह के गैंग्रीन में आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट सक्सेसफुली नहीं दी जा सकती, क्योंकि कुछ लिमिटेशंस भी होते हैं। अगर किसी पेशेंट में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस है या फिर किसी पेशेंट में बाकी भी कुछ को कोमॉर्बिडिटीज़ है, अगर पेशेंट में डायबिटीज़ है या फिर बाकी भी कुछ कॉम्प्लिकेशन बने हुए हैं, तो फिर उस पेशेंट में आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट हम सक्सेसफुली नहीं दे पाते। तो आई होप कि आज के वीडियो में हमने जो गैंग्रीन की आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट की बात की आपको समझ में आ गई होगी। और अगर आपको इस आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। इसी के साथ साथ अगर आपको इस वीडियो से कोई जानकारी मिली है तो इस वीडियो को एक लाइक करें और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।